किसान भाइयों नमस्कार, मेरा नाम गोविंद पटेल है और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। ये जो आप देख रहे हैं मेरी नर्सरी, लगभग इसको जो है आज दस दिन हो चुके हैं और आप देख रहे हैं इसमें हल्की सी पीलापन जो है आपको नजर आ रहा होगा और ऐसी समस्या जो है लगभग भारत में बहुत सारे किसानों का आ रहा है, जो कि नीचे में कमेंट करके अक्सर पूछते हैं। तो आज हम बात करेंगे जो हमारी धान की नर्सरी है उसमें पीलापन क्यों आता है तथा इसको दूर करने के लिए हम लोग क्या उपाय कर सकते हैं। देखिए, धान में पीलापन इसलिए आता है जब मौसम में तेज गर्मी या फिर तेज बारिश, इस तरीके से कुछ एक जो मौसम का बदलाव होता है तो हमारी जो पौधे की मतलब हमारे जो पौधे रहते हैं, छोटे-छोटे पौधे, वह स्ट्रेस में आ जाते हैं और जड़ के माध्यम से जो है न्यूट्रिशन को ऊपर नहीं चढ़ाते हैं, वो यहीं पर रोक के रख देते हैं, जिसके वजह से हमारे धान जो है पीले पड़ते हैं। तो उसको दूर करने के मैं आपको एक सस्ता सा उपाय बताता हूँ। उसके लिए आपको सिर्फ एक स्प्रे करना है। क्या क्या स्प्रे करना है, देखिए, सबसे पहले आपको जो है एक दो मुट्ठी यूरिया लेनी है, मुट्ठी भर ले लीजिए आप यूरिया, और उसमें लगभग जो है आप 10 से लेके 20 ग्राम आप उसमें डाल दीजिए चिलेटेड जिंक, और 10 से लेके 20 ग्राम आप उसमें डाल दीजिए सल्फर। ये जो मैं बात कर रहा हूँ 15 से 20 लीटर पानी की मैं बात कर रहा हूँ, तो 15 से 20 लीटर पानी की जो टंकी आती है उसमें इतने चीज़ को आपको डालिए, मुट्ठी भर यूरिया, 10 से 20 ग्राम आपको डालना है चिलेटेड जिंक, और 10 से 20 ग्राम आपको डालना है सल्फर। ये तीनों को आप डाल के जो है आप अपने खेत में स्प्रे कर दीजिए। आप देखेंगे 3 से 4 दिन में जो है आपकी धान की जो नर्सरी है उसमें मतलब कि हरापन आना चालू हो जाएगा और उसकी ग्रोथ भी बढ़ जाएगी। दूसरे नंबर पे जैसे कि आप यूरिया डालना नहीं चाहते तो आप 19 19 19 भी डाल सकते हैं। लगभग उसको आपको 70 से 80 ग्राम पर टंकी के हिसाब से लेना है और बाकी जिंक और सल्फर को वही डोज में आपको लेना है। आप देखेंगे आपकी जो धान की नर्सरी है वो जो है एकदम ग्रीनपन में आ जाएगी। उसका कारण वही रहता है कि पौधे स्ट्रेस में आते हैं, इसी की वजह से जो है धान की नर्सरी पीले पड़ते हैं। एक चीज़ और भी रहती है धान की जो मतलब नर्सरी पीले होने की, उसके तो बहुत ही कम कारण रहते हैं। तो हरा माहू जो रहता है ना वो तने के पास रहता है और उसकी जो है मतलब तने के पास के जो है रस को चूसते रहता है, जिसके वजह से भी पौधे में पीलेपन आते हैं। तो उसको चेक करने का मैं आपको उपाय बताता हूँ। उसको चेक करने के लिए आप हाथ में जो है पौधे को इस तरीके से करिएगा, तो जब आप इस तरीके से पौधे को हिलाते हैं तो उसमें छोटे-छोटे कीट जो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे फुदकेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि आपके जो खेत में कीट है। तो उसके लिए आप जो है इमिडाक्लोप्रिड इसका आप स्प्रे कर देंगे तो भी वो क्लियर हो जाएगा। तो अगर आपको लग रहा है कि कुछ फुदके वगैरह हैं तो आप इमिडाक्लोप्रिड भी मिक्स करके स्प्रे कर सकते हैं। निश्चित तौर पे आपकी नर्सरी जो है पूरी तरीके से ग्रीन हो जाएगी और बहुत जल्द ग्रो करते हुए आप उसको देखेंगे। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। नर्सरी से संबंधित कुछ भी आपके मन में सवाल है तो नीचे में कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।